Hello friends, welcome to my YouTube channel study board plus with Prashant. हमारे यूट्यूब चैनल में फ्रेंड्स आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज की वीडियो में फ्रेंड्स हम बात करने वाले हैं types and purpose of relays. ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है फ्रेंड, because इस वीडियो के अंदर मैं Power System के अंदर जितनी भी टाइप्स की रिले होती हैं सभी को आपको बताने वाला हूं, और साथ ही हम जानेंगे इनके क्या एप्लीकेशंस हैं या फिर हम इन Relays को Power System में किस Protection के लिए यूज करते हैं। ये वीडियो इसलिए भी इंपॉर्टेंट होगी फ्रेंड क्योंकि इस तरह के क्वेश्चंस आपसे किसी भी Govt.Exam में पूछे जा सकते हैं एमसीक्यू के फॉर्मेट्स में, और साथ ही आपसे इंटरव्यूज में भी पूछ लिए जाएंगे कि ये, ये वाली रिले है, इस रिले के लिए हम क्या किस Protection के लिए यूज करते हैं। तो चलिए फ्रेंड टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और डायरेक्टली वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं सबसे पहली हमारी रिले है बखौज रिले। बखौज रिले को हम यूज करते हैं फ्रेंड ट्रांसफार्मर Protection के लिए, ट्रांसफार्मर Protection के लिए। इसके ऊपर एक और क्वेश्चन बनता है फ्रेंड कि हम बुकेज रिले को ट्रांसफार्मर Protection के लिए तो यूज करते हैं, लेकिन कौन से फॉल्ट्स क्लियर करते हैं इससे हम, इंटरनल फॉल्ट्स या फिर एक्सटर्नल फॉल्ट्स। तो इसका करेक्ट आंसर है इंटरनल फॉल्ट्स को, मतलब जो ट्रांसफार्मर के अंदर के फॉल्ट्स होते हैं उनसे हम प्रोटेक्ट करते हैं by help of Buchholz relay. Next relay आपकी मोहो रिले। मोहो रिले यूज होती है आपकी ट्रांसमिशन लाइन की Protection के लिए, ट्रांसमिशन लाइन Protection के लिए। लेकिन कौन सी ट्रांसमिशन लाइन, जो आपकी लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन होती है, लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन, उनकी Protection के लिए हम यूज करते हैं मोहो रिले को। थर्ड रिले है आपकी रिएक्टेंस रिले। रिएक्टेंस रिले का हम यूज करते हैं, ये भी Protection करते हैं हम ट्रांसमिशन लाइन से, बट कौन सी transmission line, short transmission line. Next relay है फ्रेंड आपकी इंपिडेंस रिले। इंपिडेंस रिले का भी यूज हम ट्रांसमिशन लाइन की Protection में ही करते हैं, लेकिन ये आपकी होती है मीडियम ट्रांसमिशन लाइन। तो कंफ्यूज मत होना फ्रेंड्स, मोहो, रिएक्टेंस, इंपिडेंस सभी का हम यूज करते हैं ट्रांसमिशन लाइन की Protection के लिए, लेकिन इनकी लेंथ के ऊपर हम डिफरेंशिएट करते हैं। ये आपका लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन का Protection में होती है, रिएक्टेंस आपकी शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन, और इंपिडेंस आपकी यूज होती है मीडियम ट्रांसमिशन लाइन। एमसीक्यूज में आपसे इसी तरह से घुमा के पूछा जाएगा कि reactance relay is used for protection of, option दे दिए जाएंगे आपको long transmission line, short transmission line, medium transmission line. तो यूज तो ट्रांसमिशन लाइन के लिए हो रही है, लेकिन इसका परफेक्ट कहाँ है आंसर, रिएक्टेंस रिले होती है शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन। फिर आती है आपकी Differential relay. Differential relay use होती है आपकी protection of bus bar, bus bar की Protection के लिए हम यूज करते हैं Differential relay. चलिए मैं आपको एक स्कीम बना देता हूं उसकी, एक सर्किट डायग्राम के थ्रू आपको और अच्छे समझ में आ जाएगा। ये आपका जनरेटिंग स्टेशन है, ये बस बार हो गया आपका, यहाँ पे आपका ट्रांसफार्मर लगा है, स्टेप अप ट्रांसफार्मर, ये बस बार है, ये आपकी ट्रांसमिशन लाइन है। फिर यहाँ से आपका डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, स्टेप डाउन, और ये बस बार है और उसके बाद आपका लोड सेंटर तक पावर पहुंच रही है। तो क्लियरली आप देख सकते हो यहाँ पे ये आपकी ट्रांसमिशन लाइन है। तो ट्रांसमिशन लाइन की Protection के लिए हम कौन सी यूज करते हैं relay? Reactance relay, impedance relay, mho relay. Reactance, impedance and mho relay. तो आपको ध्यान रखना है, इस तरह से याद रखोगे तो भूलोगे नहीं। रिएक्टेंस के लिए आप यूज करोगे शॉर्ट, किसके लिए? शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन के लिए। इंपीडेंस यूज करोगे आप मीडियम ट्रांसमिशन लाइन के लिए। मोहो रिले का यूज करोगे आप लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन के लिए। चलिए उसके बाद बस बार का भी हमने समझ लिया है। बस बार की Protection के लिए कौन सी रिले यूज करते हैं हम? ये आपका बस बार है, इसकी Protection के लिए हम यूज करेंगे Differential Relay को। अब आगे चलते हैं हम ट्रांसले रिले। ट्रांसले रिले यूज होती है फॉर Protection ऑफ फीडर्स की Protection के लिए, F W D E R. Feeders की Protection पे हम यूज करते हैं ट्रांसले रिले। फ्रेंड जो ट्रांसले रिले है बेसिकली ये भी आपकी एक Differential Relay की तरह ही काम करती है, बस इसकी जो सेकेंडरी होती है वो क्लोज नहीं होती है इटसेल्फ, बस यही एक डिफरेंस है, नहीं तो बेसिकली ये है एक तरह से Differential Relay ही। अब बात करते हैं हम मर्ज प्राइस रिले। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिले है फ्रेंड्स। ये आपके जो बी या फिर बीटेक के एग्जाम्स होते हैं उसमें भी इसका पूरा डिस्क्रिप्शन क्वेश्चन आता है, एक्सप्लेन कीजिए मर्ज प्राइस रिले। ये रिले यूज होती है आपकी Protection ऑफ जनरेटर्स, जनरेटर्स। तो जैसे कि हमने अपना ये सिंगल लाइन डायग्राम बनाया है, इसमें जनरेटिंग स्टेशन है, तो जनरेटिंग, जनरेटिंग स्टेशन पे जनरेटर की Protection के लिए हम कौन सी रिले यूज करेंगे? जनरेटर रिले, वो merge price protection relay, merge price protection relay. तो जब भी क्वेश्चन आए ना इस तरह से एक्सप्लेन करने का, तो ये सर्किट पहले जरूर बनाना सिंगल लाइन डायग्राम, फिर उसमें आप एक्सप्लेन करना power system, different types of relay, generating station से स्टार्ट करना, पहले आपकी मर्ज प्राइस रिले आती है, फिर आप आओगे बस बार के पास, बस बार पे कौन सी यूज होगी? Differential Relay. फिर आप आएंगे ट्रांसफॉर्मर पर, ट्रांसफॉर्मर पर कौन सी होती है? Buchholz relay, H H O L Z. उसके बाद आप आएंगे आपकी ट्रांसमिशन लाइन पे, ट्रांसमिशन लाइन पे तीन डिफरेंट टाइप्स की ट्रांसमिशन लाइन होती हैं, शॉर्ट, मीडियम, लॉन्ग, उन सभी पे different types of Relays use होती हैं, रिएक्टेंस, मोहो, इंपिडेंस, ये एक्सप्लेन करना। उसके बाद आप डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर में ये द्वारा बखोल्ज रिले यूज होगी। तो इस तरह से आपको एक्सप्लेन करना है। और एक चीज़ और ध्यान रखना फ्रेंड्स, ये जो रिले मैंने बताई है ना आपको, इन सभी को हम Distance relay बोलते हैं, ट्रांसमिशन लाइन की रिलेज को Distance relay. चलिए उसके बाद हम आते हैं थर्मल रिले। थर्मल रिले होती है आपकी, नाम से ही आप समझ रहे हो, ओवर हीटिंग इफेक्ट पे काम करती होंगी। थर्मल रिले ये यूज होती है आपकी मोटर Protection के लिए, मोटर Protection. फिर आती है आपकी over current relay. Over current relay एक मैंने इससे पहले जो वीडियो बनाई थी उसमें आपको समझाया था वर्किंग ऑफ रिले। तो ओवर करंट रिले आपकी यूज होती हैं, सेंस करती हैं ओवर करंट को, और उसके बाद ये क्या करेंगी, आपके सर्किट ब्रेकर को ऑन एंड ऑफ करती हैं। तो बेसिक पर्पस क्या है ओवर करंट रिले का, sense the over current and give indication to circuit breaker. फिर आती है आपकी I D M T, इसका फुल फॉर्म है inverse definite minimum time relay. ये यूज होती है आपकी अल्टरनेटर की Protection के लिए, अल्टरनेटर प्रोटेक्शंस के लिए। तो बेसिकली मैंने इस वीडियो के अंदर जनरल फॉर्म में सारी Power System की Relays के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दे दी है कि कौन सी रिले किस चीज़ के लिए यूज होती है। इसके बाद अगर आपका कोई डाउट बचता है या आपको ब्रीफ इंट्रोडक्शन या एक्सप्लेनेशन चाहिए किसी भी रिले का, तो कमेंट सेक्शन में आप मुझे बता देना, उस रिले का नाम डाल देना, मैं पूरा एक्सप्लेन आपको कर दूंगा। उससे उससे अलग अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो जरूर लाइक करना फ्रेंड्स, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना, and please don't forget to subscribe my channel. Thank you.